एक ऐसा पहलवान जिसके माता पिता का साया बचपन में सिर से उठ गया और वो इस अखाड़े में आके उसने कभी गर्दन ऊपर नहीं की और जो भी कोच ने उसको टास्क दिया या जो भी मेहनत का उसको वो दिया कि आपको इतनी मेहनत करनी है, तो उससे पहले वो कभी नहीं हटा, ना वो उसने कभी कोच की तरफ आंख उठा के देखा।
हम दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में हैं, जहां पर aman sehrawat को लेकर के जश्न का माहौल है. यहां पर अ, सभी लोग टीवी देख रहे थे और टीवी अ, देखने के साथ ही साथ लगातार अ, शोर हो रहा था, जश्न का अ, एक तरीके से अ, सेलिब्रेशन हो रहा था, उसका, उसको लोग अ, एंजॉय कर रहे थे. आप लोग बताइए कि aman sehrawat के बारे में क्या कुछ अ, जानना चाहिए, उनकी फैमिली के बारे में अ, कुछ अगर आप बता सके.
सर, वो अमन जो है वो मध्यम परिवार से, बहुत ही मध्यम परिवार से है और वो शुरू में 11 साल का ऐसे ही वो यहाँ स्टेडियम में आए थे, तो उसको छोड़ने के लिए आए थे बरोड गांव से। जैसे हमारे सतपाल गुरु जी हैं तो वो गुरु जी के पास आते हैं, बरोड गांव से उनका बहुत ज़्यादा लगाव है और तो सतपाल पहलवान जी के पास आए तो उन्होंने भी उसको देखा भाई हाँ ये तो पहलवान बन सकता है और उसको मैं ज़रूर रखेंगे, तो उन्होंने उसको रखा है यहाँ पे। और सतपाल जी ने उनको पूरा ध्यान इतना दिया कि भाई कति छोटा बच्चा है भाई, इसको बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और ये बहुत अच्छे लेवल तक जाएगा, ओलंपिक तक जाएगा। तो इस बारे में उस, उसकी शुरू से ही यही थी। उनके पिताजी की और उनकी माताजी की डेथ हो गई थी, तो पहले उन, उनके पिताजी ने उनको पहलवानी में वो किया था भाई इस पहलवानी करनी है, तो उन, उनका सपना था उनके पिताजी का कि ये अच्छा पहलवान बने, तो उसको छत्रसाल लेके आए। छत्रसाल का सबसे ज़्यादा नाम था यहाँ पे, बहुत ज़्यादा मेडल, ओलंपिक मेडल भी सबसे ज़्यादा है, वर्ल्ड चैम्पियन भी सुशील पहलवान जी हैं, ओलंपिक में मेडलिस्ट है, 2 बार के वर्ल्ड चैम्पियन हैं। तो यहाँ पर उनको गांव वालों ने देखा कि भाई यहीं पहलवान हो सकता है, उनके पिताजी यहाँ लेके आए उसको और उनको फिर गुरु जी के पास, और तो गुरु जी ने उनको पूरा वो करके भाई यहाँ इसका पूरा ध्यान रखना है और इस ये अच्छे लेवल तक जाएगा। तो उसने ये बहुत अच्छा उसने रिजल्ट भी दिया। आज पूरा देश उसके साथ खड़ा है, पूरे देश का नाम कर रहा है अमन। तो उसमें ये इसने आज तक कभी कोई चोरी, अब मैं भी खुद भी यहाँ पे 25 साल से हूँ, मैं भी इंटरनेशनल पहलवान हूँ, तो मेरे को अब जॉब लग गई भगवान की दया से। यहाँ पे मैंने मैं जैसी मेहनत करी वैसी जॉब भी लगी कोच में। तो उसने आज तक ऐसा कभी भी ऐसा नहीं किया भाई कभी चोरी छिपे मेहनत, अब अपने अलग से भी एक्स्ट्रा भी मेहनत करता था कुछ भी। आ,
कितने साल यहाँ रहे अमन?
अमन वो 11 साल के आगे थे, तो यहाँ पे 2014 के करीब वो आगे थे मेरे ख्याल में 2014-15 के करीब। तो उसमें उसे अब तक उसने इतना अच्छा करके दिखाया, बहुत अच्छा करके दिखाया और उसकी पहलवानी में बहुत, जैसे हमारे समझाते भी हैं, जैसे का वो अच्छे लेवल पर क्वालिफाई करके आए थे, तो मेरे सामने की बात है, जैसे क्वालिफाई करके आए तो गुरुजी के पास आए, तो गुरुजी के गांव, उनके गांव वाले भी बहुत सारे आए हुए थे। तो गुरुजी ने उसको एक ही चीज़ समझाई है कि भाई तूने ये करके करना है, जो सतपाल गुरुजी हमारे, तो उन्होंने यही चीज़ समझाई, देखो जितना नीचे गर्दन करके चलेगा उतना अच्छा रहेगा, जैसे छाती जोड़ी कर करके चलेगा तो उसमें तेरा गलत हो जाएगा, क्यों तेरे अंदर घमंड आ जाएगा, नीचे नाड़ करने वाला ही सबसे अच्छा होता है।
कौन से गुरुजी?
तो वो ऐसे शिक्षा अच्छे टाइम टाइम पे छोटे बच्चे हमारे ये इतने बच्चे हैं सब, ये 9 साल का 10 साल का है, तो इसमें ये भी है 10-11 साल का ये भी है, तो इनको यही शिक्षा देते हैं भैया तुम्हें कामयाब होना है, अपने पिताजी की माँ की जो भी है गुरुजी की सारी मेहनत सफल करनी है। तो उसमें बहुत अच्छा लगता है जी, इससे मोटिवेट अच्छा करते हैं जो हमारे कोच अजीत मान कोच साहब हो।
धर्मेंद्र जी जैसा बता रहे हैं, खुद कोच हैं आप, सीनियर कोच हैं अजीत मान जी, क्या कुछ उनके परिवार के बारे में लोगों को जानना चाहिए, अमन का परिवार और उनकी अपनी निजी जिंदगी?
देखिए, ये बहुत ही एक ऐसा विषय है, ये सभी पहलवानों को भी सुनना चाहिए ध्यान से, और जो पेरेंट्स हैं उनको भी सुनना चाहिए। एक ऐसा पहलवान जिसके माता पिता का साया बचपन में सिर से उठ गया और वो इस अखाड़े में आके उसने कभी गर्दन ऊपर नहीं की, और जो भी कोच ने उसको टास्क दिया या जो भी मेहनत का उसको वो दिया कि आपको इतनी मेहनत करनी है, तो उससे पहले वो कभी नहीं हटा, ना वो उसने कभी कोच की तरफ आंख उठा के देखा। तो मैं तो ये कहूँगा ऐसी स्थिति में बहुत गरीब घर के परिवार से था, जहाँ बहुत मुश्किल था ऐसी उसमें, क्योंकि पहलवानी में बहुत खर्चा होता है। पहले तो सिर्फ घी दूध खा-, खाया पिया तो हो जाती थी, लेकिन अब पहलवान, एक पहलवान के पीछे बहुत ताकत लगानी पड़ती है, उसके परिवार को, उसके कोचेज को और उसके जो सपोर्ट करने वाले हैं। तो ऐसी स्थिति में इतने गरीब घर से और फिर इस मुकाम पे पहुंच गया, तो सभी जो पहलवान हैं जो ये सोचते हैं कि हम, हम कैसे बनेंगे, हमारे पास तो कुछ है नहीं, तो उनके लिए ये शिक्षा है अमन की कि भाई जो अमन जो परिवार से बहुत गरीब था, माता पिता का उसके सिर से साया उठ गया था, उसके बाद भी उसने आज ओलंपिक में गोल्ड लेने की तरफ आगे बढ़ रहा है। पूरा देश उसके साथ खड़ा है, आशीर्वाद है पूरे देश का। और मैं कहता हूँ कि बहुत ही निहायत शरीफ पहलवान है। कभी भी किसी अखाड़े में हमारे में जब से आया 2014 से 11 साल का आ गया था, तब से आज तक उसका किसी भी पहलवान से कोई झगड़ा नहीं हुआ, किसी से भी कोई, सब पहलवान सब बच्चे उससे बड़े खुश हैं। तो
यहाँ पे अभी तक रहे हैं या अब कहीं और चले गए हैं?
नहीं, अमन जो है लगातार जब से आया तब से यहीं हमारे पास हमारे हॉस्टल में रह रहा है, क्योंकि ये एशिया का नंबर 1 सेंटर है। यहाँ अब तक पूरे भारत में 130 करोड़ 140 करोड़ की जनता है, इसमें कम से कम लाखों अखाड़े हैं, पूरे हरियाणा में भी अखाड़े हैं, महाराष्ट्र में अखाड़े हैं, राजस्थान में अखाड़े हैं, पंजाब में अखाड़े हैं, बहुत ज़्यादा संख्या में अखाड़े हैं।
लेकिन अभी तक जो मेडल आए हैं साक्षी को छोड़ के सभी मेडल छत्रसाल स्टेडियम से हैं। ये एशिया का नंबर एक वन सेंटर है। तो कोई भी पहलवान एक बार,
आपने भी दांव पेच सिखाए हैं अमन को?
हाँ, कई बार दाव पेच सिखाए हैं। मैं, मेरे को भी सौभाग्य प्राप्त है कि मैं उनको कुछ सिखा पाया यहाँ पे छत्रसाल स्टेडियम में रह के, और उनको मोरल शिक्षा दी किस तरह रहना है, कैसे आपको व्यवहार करना है। तो ये
तो एक व्यक्ति जब इतनी बड़ी उपलब्धि हासिल करता है तो अपने माँ बाप को फ़ोन करके खुशी शेयर करता है। अमन किसे फ़ोन करके खुशी शेयर करते होंगे?
देखो, उनका एक बहुत ही प्रिय मित्र है जिसे मुंडा गांव से है और वो ग्रीको रोमन का अच्छा इंटरनेशनल रेसलर है, उसका दोस्त है सागर मुंडा।
क्या नाम है?
सागर।
सागर मुंडा नाम से प्रसिद्ध है, ग्रीको रोमन का चैंपियन है, वो एशिया में मेडलिस्ट है। और उनके ताऊ जी हैं जो कि उनको पूरा सपोर्ट करते रहे हैं परिवार से, जिन्होंने उसके हर पल उनके साथ खड़े रहे हैं, तो उनको वो अपनी खुशियाँ शेयर करता है। और बाकी सभी अखाड़े के जितने भी पहलवान हैं उनको सब बहुत प्रिय है, वो लगभग सब कोई फ़ोन करके।
सबके प्रिय हैं वो।
हाँ, सबके प्रिय हैं, जो, जो छोटे बच्चे से लेकर बड़े तक सबके प्रिय हैं वो। और उसके साथ जो जुड़ा है उसकी एक टीम है जो कमरे में रहते हैं, उनके पार्टनर हैं। और जो ये सागर है ना।
aman sehrawat के लिए कौन बोलना चाहेगा बताइए? aman sehrawat से बातचीत है आपकी?
नहीं जी, इतनी बातचीत करते।
aman sehrawat के साथ आप लोग रहे हैं तो बताइए कैसे हैं अमन भैया?
ये बहुत अच्छे हैं, बहुत नर, नर्म स्वभाव के हैं, सबसे प्यार से बोलते हैं और किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं करते, सबसे छोटा हो या बड़ा सबसे अच्छे से बोलते हैं।
आपके साथ क्या बातचीत हुई है?
मेरे साथ तो जी
कभी दो दो हाथ करने का मौका मिला है यहाँ ग्राउंड में?
नहीं जी।
अच्छा, कोई है जो अमन के साथ रेसलिंग किया हो? तो यहाँ पर तमाम पहलवान हैं, ज़्यादातर पहलवान ऐसे होते हैं जो शरीर से अपनी अभिव्यक्ति करते हैं, बोलते कम हैं, लेकिन अमन को लेकर के यहाँ सभी लोगों में बहुत ज़्यादा उत्साह है। कैमरामैन मान के साथ रविकांत, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।